Madhya Pradesh में इन दिनों कोरोना वैक्सीन का ट्रायल चल रहा है। खास बात यह है कि कोरोना महामारी के खिलाफ इस युद्ध में आहुति देने के लिए कई ऐसे वैक्सीन वॉरियर्स भी सामने आ रहे हैं जो शारीरिक रूप से सक्षम नहीं होने के बावजूद भागीदार बनना चाहते हैं। हम बात कर रहे हैं ऐसे कोरोना वैक्सीन वॉलंटियर्स की जो या तो दिव्यांग है या फिर बहुत ज्यादा उम्र दराज है। ऐसे वॉलंटियर्स का मानना है कि इस समय वैक्सीन वॉलंटियर बनकर भी देश की सेवा की जा सकती है और वे मानवता में काम आ सकते हैं। आपको ऐसे ही कुछ कोरोना वैक्सीन वॉलंटियर्स के बारे में बताएंगे जो कई चुनौतियों से जूझने के बाद भी खुद पर कोरोना वैक्सीन का ट्रायल करवा रहे हैं। ट्राईसाइकिल पर बैठे ये है 40 साल के छगन। छगन यूं तो बेघर है और दूसरों की मदद पर निर्भर है, कभी कभी भीख भी मांग लेते हैं, लेकिन अब कोरोना वैक्सीन के ट्रायल के बारे में पता चला तो वो अपनी ट्राइसिकल चलाकर खुद ही मेडिकल कॉलेज पहुंच गए और डॉक्टरों के सामने वैक्सीन वॉलंटियर बनने की इच्छा जताई। उनकी हालत देख डॉक्टरों ने उन्हें पहले समझाया, लेकिन छगन तो मना बनाकर ही आए थे, लिहाजा उनके फैसले का मान रखते हुए उनका रजिस्ट्रेशन किया गया। उसके बाद उनकी काउंसलिंग हुई और मेडिकल चेकअप किया गया। जब वो ट्रायल के लिए फिट पाए गए तो उन्हें bharat biotech की वैक्सीन कोवैक्सीन का पहला डोज दिया गया। वैक्सीन लगवाने के बाद छगन ने बताया कि यूं तो जिंदगी में अभी तक किसी के काम नहीं आ सका और हमेशा दूसरों की मदद के भरोसे रहा, लेकिन अब पता चला कि वैक्सीन का ट्रायल हो रहा है और इनको वॉलंटियर की जरूरत है, तो मैं यहाँ आ गया ताकि वैक्सीन ट्रायल में भागीदारी कर सकूं और मानवता के काम आ सकूं। यह है भोपाल से सटे सुखी सेवनिया में रहने वाले 90 साल के रवि सिंह। 90 साल की उम्र में रवि सिंह ट्रायल के लिए वॉलंटियर बनने पहुंचे थे। रवि सिंह के मुताबिक गांव में उनके पास थोड़ी सी जमीन है जिससे गुजर बसर हो जाता है, लेकिन मन में देश के लिए कुछ करने की इच्छा थी, इसलिए यहां आ गया। डॉक्टरों ने बातचीत के दौरान समझाया भी कि वैक्सीन लगने के बाद भी क्या क्या सावधानियां बरतनी है। वैक्सीन लगवाने के बाद अब ऐसा लग रहा है कि मैं भी किसी यज्ञ में आहुति देकर आया हूं। वॉलंटियर बनने की चाहत में 45 साल के कमल भी मेडिकल कॉलेज पहुंचे थे। बचपन में ही पोलियो की वजह से चलने में असमर्थ कमल अपनी ट्राइसिकल से यहां पहुंचे, लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। मेडिकल असेसमेंट में कमल वैक्सीन वॉलंटियर बनने के लिए अनफिट पाए गए। कमल को मायूस देख डॉक्टरों ने उन्हें वैक्सीन वॉलंटियर्स के लिए जो स्टैंडर्ड तय किए गए हैं उसके बारे में बताया और उन्हें हिम्मत बंधाई। डॉक्टरों ने बाद में बताया कि कमल भावनात्मक तौर पर वॉलंटियर्स बनने के लिए बहुत ज्यादा उत्साही थे, क्योंकि वह खुद पोलियो का शिकार हो चुके थे। इसलिए वह चाहते थे कि कोरोना के खात्मे के लिए वॉलंटियर्स बन इस लड़ाई में अपना योगदान दे सके, लेकिन नियम उनके आड़े आ गए। दृष्टिहीन दंपति भी बने वैक्सीन वॉलंटियर।
भारत में चल रहे कोरोना वैक्सीन ट्रायल के दौरान भोपाल में 6 दिसंबर को ट्रेन में मूंगफली बेचकर गुजारा करने वाले दृष्टिहीन दंपति भी पहुंचे। इनको ट्रायल के बारे में इनके बच्चों से ही पता चला था, जिसके बाद पति पत्नी दोनों ने तय किया कि वह ट्रायल में वॉलंटियर्स बनकर हिस्सा लेंगे। दृष्टिहीन दंपति अपने बच्चों के साथ भोपाल के पीपुल्स मेडिकल कॉलेज पहुंचे और वॉलंटियर बन खुद पर वैक्सीन का ट्रायल करवाया। वैक्सीन लगाने से पहले हुई सभी प्रकार की जांच में पति पत्नी दोनों एकदम फिट पाए गए थे। इस खबर के बारे में अपने विचार नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही कोरोना वैक्सीन से जुड़ी हर खबर सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें।